आ, पहले तो मैं माननीय अधीर रंजन चौधरी जी से निवेदन पूर्वक पूछना चाहूँगा, क्या ये ठीका आपने सिर्फ भाजपा को ही दे दिया है रामराज के लिए? क्या आप विपक्षी दल हो, आपकी कोई जिम्मेदारी नहीं, आपका कोई दायित्व नहीं? जिस प्रकार से आप सनातन, सनातनी, सनातन संस्कृति को नष्ट और विनष्ट करने का प्रयास करते हैं, क्या आपका यही सेकुलरिज्म है? आप लोग शुद्ध रूप से सनातनी को टारगेट करते हो। रही बीजेपी की बात, तो बीजेपी जिस प्रकार से लगातार लगातार बीजेपी के लिए भगवान राम आस्था का विषय है और आपने उस आस्था को अपनी रास्ता निकाल लिया, शुद्ध रूप से ऐसे रास्ता निकाल लिया कि शुद्ध रूप से पूरे देश में एक माहौल क्रिएट कर दिया कि अरे अयोध्या नहीं आएंगे, राम जन्मभूमि वहां नहीं बन रहा है, राम जन्मभूमि कहीं और बन रहा है, राम काल्पनिक थे, बोको हराम, I S I, तालिबानी साधु संतों कर दिया। फिर भी धन्यवाद देता हूं आपको कि राम मंदिर के विषय में और, आ, और भी विषयों में आपका भाव शुद्ध रूप से ठीक नहीं था। ये कार्यक्रम संतों का है, सिर्फ बीजेपी और आरएसएस का नहीं है। बीजेपी आरएसएस मतलब हिंदू नहीं, हिंदुत्व नहीं, भगवान राम नहीं। बीजेपी मतलब भगवान राम नहीं, सिर्फ ठीका बीजेपी और आरएसएस का है। यह जिम्मेदारी संतों की है, हिंदुओं की है, सनातन संस्कृति को मानने वालों की है। सिर्फ एक माध्यम बीजेपी और आरएसएस वहां बनी, क्योंकि ट्रस्ट में वो लोग जिम्मेदारी पद पर नियुक्त हैं, इसलिए वो लोग निमंत्रण देने के लिए गए हुए थे। हम लोगों ने पहले ही, मेरी बात को अंधा मत लीजिएगा, हम लोगों ने पहले ही मना किया था कि ये लोग नहीं आएंगे, आप इनको निमंत्रण मत दीजिए, क्योंकि आप जब इनको निमंत्रण देंगे ये नहीं आएंगे तो हिंदू जनमानस के सामने ये नंगे हो जाएंगे। वही हो गया। सिर्फ सिर्फ एक ही कारण, सिर्फ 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 गोल टोपी को खुश करना और गोल गोल करके दूसरे को टोपी पहना देना। और एक तरफ तो Congress क्या कहती है पता है आपको, श्रेय लेना चाहती है राम जन्मभूमि की, मैंने ताला खुलवाया, मैंने ऐसा किया, मैंने जमीन एक अतिक्रमण अधिग्रहण किया। दूसरे तरफ ये डरती है, उसमें तो सफल हो नहीं पाई, क्योंकि दुनिया जानती है कि ताला कोर्ट के माध्यम से खुला, दुनिया जानती है जमीन अधिग्रहण के बहाने लमसम 100 कुछ मंदिरों को Congress सरकार ने उस समय में एक्वायर किया, और राम जन्मभूमि के नाम पर कि राम जन्मभूमि तो खत्म हो ही गई, इसके अलावा ये तो नहीं बन पाएगा, इसके अलावा और भी आसपास जितने मंदिर है उसको ध्वस्त कर दिया जाए। ये Congress की साजिश थी, ना कि मंदिर के पक्ष में जमीन एक्वायर करना था। अगर मंदिर के पक्ष में जमीन एक्वायर करना था तो पूरब के तरफ 20 घर मुस्लिम थे, पश्चिम के तरफ 8 घर मुस्लिम थे, किसी का एक इंच बाल बराबर जमीन एक्वायर नहीं हुआ और सारे मंदिर क्यों एक्वायर हो गए? गंभीर विषय है। इसके नाते एक तरफ तो ये लाभ भी लेना चाह रहे थे, दूसरे तरफ ये आप कह रहे हैं कि बीजेपी का इवेंट है, सिर्फ एक ही डर है, सिर्फ मुसलमान को खुश करना, बाकी कुछ नहीं। लेकिन हिंदुस्तान का मुसलमान जागरूक हो चुका है। मैं आपको घटना बता दूं, यही नगर निगम का चुनाव हुआ। नगर निगम के चुनाव में ओवैसी जैसे पार्टी सत्रह हजार वोट पाई, दो दो पार्षद जीत गए। और Congress का क्या औकात है? Congress का क्या औकात है? एक हजार वोट। ओवैसी जैसे पार्टी सत्रह हजार वोट पाती है और दो पार्षद जीता है, और Congress का एक हजार वोट, एक भी पार्षद नहीं। यही हैसियत है इनकी। आने वाले दिनों में मुसलमान इनको समझा देंगे। आ, मैं पुनः निवेदन करना चाहूंगा, भारत जो आ, न्याय यात्रा, पहले भारत जोड़ो यात्रा इन्होंने निकाला था, इतना जोड़ दिया कई राज्य इनके चले गए। दूसरा इन्होंने न्याय यात्रा निकाला है। ये अन्यायी जिन्होंने भगवान राम के साथ इतने दिनों तक अन्याय किया, ये अन्यायी जिन्होंने सनातनियों के साथ इतना अन्याय किया, ये अन्यायी जो कहते थे मंदिर नौजवान लड़की छेड़ने के लिए जाता है, ये अन्यायी जो साधु संतों को तालिबानी घोषित कर दिया, ये अन्यायी, ये अन्यायी सनातन कोरोना है, डेंगू है, मलेरिया है, टाइफाइड है, ये अन्यायी रामचरित फाड़ना चाहिए, जलाना चाहिए, प्रतिबंध करना चाहिए, ये अन्यायी राम को काल्पनिक कहने वाले आज न्याय यात्रा निकाल कर क्या संदेश देना चाहते हैं? शुद्ध रूप से डर के मार से कहीं अयोध्या ना आना पड़े, इस डर के मार से अपने आप को बता दिया कि हम कार्यक्रम में व्यस्त हैं, इसके नाते मैं नहीं आ सकता हूं। लेकिन दुनिया जानती है, दुनिया समझती है, दुनिया जागरूक हो चुकी है। अब इन कालनेमियों के चक्कर में नहीं आने वाला। दूसरा बात, आपने कहा मंदिर मंदिर, मेरा सवाल है, अगर न्याय यात्रा आपने निकाला तो आपको दो मंदिर पहले आना चाहिए था। कौन? चलिए एक मिनट के लिए बीजेपी ने हाईजैक कर लिया तो अभी दो जगह बचा हुआ है, सिर्फ अभी एक जगह मोदी जी गए ही हैं, तो चले जाने से कोई भी जा सकता है दर्शन करने के लिए, उनका नहीं हो जाता है। अभी मथुरा मथुरा बचा हुआ है और काशी बचा हुआ है। अगर आप वाकई में मंदिर से इतना प्रेम है, पुनः मैं कहता हूं राहुल बाबा से, अगर वाकई में सनातन से एक भी पैसे लगाव है तो आप न्याय यात्रा भगवान कृष्ण से न्याय करने वाला ज्यादा कौन होता है? आप समझिए, एक तरफ पूरी अक्षौहिणी सेना, एक तरफ अकेले वो डटे लड़े हुए थे अर्जुन के तरफ से न्याय के लिए ही। तो तो चलो ठीक है, न्याय यात्रा तो आपको यहां से निकालना चाहिए था, हिंदुओं के साथ न्याय हो रहा है भगवान कृष्ण के जन्मभूमि से, वहां तो आपने छोड़ दिया। चलिए ठीक है, कोई बात नहीं है, आपको भगवान कृष्ण से प्यार नहीं है, अगर आप आपके अंदर दानव प्रवृत्ति आ गई है तो आ जाइए भोले की नगरी, भगवान भोले के पास। भगवान भोले के पास तो देवता भी आता है, दानव भी आता है। दानव ही भी उतने आशीर्वाद पाता है, देवता भी उतने आशीर्वाद पाता है। अगर आपको आशीर्वाद ही लेना था तो आप आ जाते काशी, और काशी में ज्ञानवापी से शुरुआत करते, क्योंकि आप जिस कौम की बात करते हैं वही कौम वहां अरंगा डालती है, वहां प्रत्यक्ष किम परमानम, और भगवान भोले से शुरुआत करते, क्या दिक्कत थी? विषय ये है कि आपको सनातन से कोई मतलब ही नहीं है। डर के मार से कि सनातनी जागरूक हो गया है। आप देख रहे हो अयोध्या में कोई किसी को बुला रहा है, कुछ संतों को आपने बुलाया है, जिस जगह जाओ जिस गली जाओ इन लोगों ने बुलाया है, सत्ताईस के बाद बुलाया है, वो लोग भी आएंगे। जिनको आप बात करते हो बीजेपी आरएसएस सत्ताईस से इन्होंने बुलाया है, वो आएंगे।